जय हिंद, आपका भाई ताजिर अली। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम आप सबको दिखाने वाले हैं, एक स्विच से चार बल्ब जलाएंगे, वो भी एक एक करके और एक साथ भी, और रिमोट से भी आपको हम जला के दिखाएंगे। दोनों, एक स्विच और एक रिमोट से चार बल्ब कैसे जलेगा। उसके लिए हमें क्या करना है, हमारे पास चार होल्डर होना चाहिए और चार बल्ब होना चाहिए कि होल्डर में हमारे दो दो वायर लगा होना चाहिए न्यूट्रल फेस। तो हमारा ये आप देख सकते हो कंप्लीट हो चुका है। हमारे पास चार होल्डर था और चार बल्ब था, हमारा कंप्लीट हो गया। अब हमें जलाने के लिए हमें मेन लाइन चाहिए, मतलब न्यूट्रल फेस का मेन लाइन चाहिए। हमारे पास आइसोलेटर है, उसमें एक न्यूट्रल लगा देंगे और एक हमारे पास बेड स्विच है तो एक फेस लाइन लगा देंगे, ताकि इसे हम ऑन ऑफ कर सकें। इसी से हम चार बल्ब आपको जला के दिखाएंगे वन बाई वन और एक साथ में भी। हमारे पास रिमोट है, इसमें हम बैटरी लगाएंगे और हमारे पास किट है remote control, जिससे हम रिमोट से भी चालू बंद कर सकते हैं। हमारे किट में सब जो है सेवन वायर, मतलब सात वायर है। <coughs> चार वायर हमारा हाफ है, जैसे कि बल्ब का हाफ वायर होता है, वायरिंग आप करते हैं तो बल्ब में बल्ब का एक वायर स्विच में लगाते हैं, एक न्यूट्रल में लगाते हैं, सेम वैसा ही है। आपका जो बल्ब का एक वायर फेस है उसको हम किट में लगा देंगे पारी पारी करके। चार वायर है, चारों वायर लग जाएगा होल्डर के वायर में, जो बल्ब का वायर है हाफ वायर उसमें लग जाएगा। उसके बाद सारे वायर पर हमें टेप लगा देना है हाफ वायर पे। उसके बाद हमारा तीन वायर बचता है, तीन वायर, एक फेस बचेगा, दो न्यूट्रल बचेगा। जो हमारा चार वायर न्यूट्रल है बल्ब का, सारा न्यूट्रल एक में कर देंगे। उसके बाद किट से एक न्यूट्रल चारे वायर में लगा देंगे जो न्यूट्रल था। उसके बाद हमारे किट में एक न्यूट्रल और बचेगा, जो हम मेन लाइन का न्यूट्रल है किट में लगा देंगे। उसके बाद हमारा फेस लाइन जो रहेगा, जो स्विच से फेस लाइन हमारा आ रहा है रेड वाला फेस लाइन, उसमें लगा देंगे। उसके बाद सब में हमें टेप लगा देना है ताकि कहीं शॉर्ट सर्किट ना हो। उसके बाद देख सकते हो हम आइसोलेटर ऑन किए तो हमारा चालू हो गया। अब हम बेड स्विच से देखो ऑन ऑफ करके दिखाते हैं। देखिए एक एक वन बाई वन जल रहा है, अब एक साथ भी जलाए हैं। उसके बाद हम आपको अब रिमोट से चला के दिखाएंगे। तो हमारा जो ए है, अगर ए टिपेंगे तो एक लाइट जलेगा, अगर बी टिपेंगे फिर भी दूसरा लाइट जल जलेगा, सी टिपेंगे तीसरा लाइट जल जाएगा और डी टिपेंगे तो चौथा लाइट जल जाएगा। तो ऐसे में हमारा रिमोट से ऐसे ही काम करेगा। और जो ऑन लिखा है, ऑन टिपेंगे सारा लाइट एक साथ जलेगा, ऑफ टिपेंगे सारा लाइट एक साथ बंद हो जाएगा। तो हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्त हमारे चैनल को आप सब सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए और शेयर करिए और कमेंट करिए। तो आप सबसे हम मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।